कम ते सुरख्या अते सेहत लई विशव दिवस अठाई अप्रेल नू मनाये जानवाली सलाना समारो है। इस साल ए यादगार एत्वार अठाई अप्रेल दो हजार चौवी नू आउंदी है। आउं इस मतव पूरण दिन दे इतिहास अते महत्तब बारे विचार करिए। अगेनाईजेशन दी किता मुखी सुरख्या अते सेहत ते गलोबल रणनीती दा एक अनिखणवा अंग है। जिमें कि जून 2003 विच अंतर राष्टरी लेबर कानफरंस दे सिट्यां विच दरज कीता गया है। गलोबल रणनीती दे मुख थम्मा विच्चो एक है वकालत अते विशव दिवस सुरख्या ते सेहत मंद कम वतावरन बनावन बारे जागरूपता पैदा करन लेए एक मतव पूरन साधन वजों कम करदा है। अठाई अप्रेल नू उनी सो च्यानवे तो टरेड यूनियन अंदोलन दौारा विशव पर विच आयोजित कीते गए मरितक अते जखमी मजदूरा लई अंतर राष्टरी यादगार दिवस वजोवी मानता परापत है। ओदेश कम ते सुरख्या अते सेहत लई सालाना विशव दिवसदा ओदेश विशव पद्दर ते किता मुखी दुरकटनावा अते बिमारियां दी रोग थाम नू उत्शायत करना है। एक जागरूकता उसारी मुहिम दे तौर ते कम करदा है। कम वाली थांदी सुरख्या अते सेहत मुद्द्यां दी विशालता वल अंतर राष्टरी ते आनखिचदा है। सुरख्या अते सेहत सब्याचार दी वकालत करके, असी कम नाल सबंदत मौता अते सट्टान दी गिंती नू कटाउन विच मदद कर सक्दे हां। जिम्मेवारियां, सरकारां, करमचारियां दी रुजगार योगता अते उद्दम दे वदन फुलन नू यकीनी बणाउन लई लोणी दा बुन्यादी टांचा, कानून अते सेवावा परदान करन लई जिम्मेवार हन। इस विच सुरख्या अते सेहत कानून नू लागू करन लई राशत्री नीतियां, परोग्रामा अते निरीखन परनालियां दा विकास करना शामल है। लुजगार दाता, सुरख्या अते सेहत मंद काम करन वाले वातावर नू यकीनी बणाउन लई जिम्मेवार। वरकर, सुरख्यत टांग नाल कम करन, अपनी रख्या करन अते दुजयानू खत्रे विच ना पाउन लई जिम्मेवार। उनानू अपने अधिकारा प्रती जागरूख होना चाहिदा है अते रोक्ताम उपावानू लागू करन विच सरगर्मी नाल हिसा लेना चाहिदा है। उबर रहे जोखम, तक्नीकी नवीनता जा समाजेक अते संगठना तमक तबदीलियां कारण नवे अते उबर रहे किता मुखी जोखम पैदा हो सकदे हन। उदारन विच नवियां तक्नालोजियां उदारन ले नैनो तक्नालोजी, बायो टेक्नालोजी अते उत्पादन प्रकिर्यावां शामल हन। संखेप विच्छ कम ते सुरख्या अते सेहत लई विश्वव दिवस, सुरख्यात, सेहत मंद कम वाली थां बणावन अते दुर्कटनावा अते बिमारियानू रोकंदी महत्ततानू रेखांकित करदा है, आओ अपने कम दे वातावरन विच्छ सुरख्या अते तंद्रुस्त तरजीव दिन्दे रहिए